फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आइए, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Rudra GS World में। आज हम लोग biology class tenth cell chapter का सिक्स्थ पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे आज, cytoplasm के बारे में। इससे पहले फाइव पार्ट्स आ चुकी हैं इसकी, जिसमें हम लोगों ने कंप्लीट जो प्रोसेस होती है ट्रांसपोर्टेशन ऑफ किसका, आप कहोगे कि मटेरियल के ट्रांसपोर्टेशन का जितना भी प्रोसेस होता है, ठीक है, वाया प्लाज्मा मेम्ब्रेन, उसको हम लोग देख चुके हैं, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू, ठीक है, जो भी मटेरियल की ट्रांसपोर्टेशन होती है है ना, inside to outside, outside to inside, उसको हम लोगों ने देख लिया है, ठीक है। उसमें हम लोगों ने कल के वीडियो में डिस्कस क्या किया था, इंडोसाइटोसिस और एक्सोसाइटोसिस को हम लोगों ने उसमें देखा हुआ था, ठीक है। आज हम लोग बात करेंगे cytoplasm के बारे में, ठीक है, साइटो cytoplasm के बारे में, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। आप कहोगे कि cytoplasm जो होते हैं, ठीक है, उसमें क्या होता है, आप कहोगे इसमें कोलाइडियल ग्राउंड सब्सटेंस होता है। इसके बारे में आप जानते हो, इसमें कोलाइडल के बारे में जानते हो आप, ठीक है। ये आप कहोगे कि जो हेट्रोजीनियस सॉल्यूशन होता है उसका एक टाइप है। आपने उसमें पढ़ा था कि इसमें सस्पेंशन के बारे में पढ़ा है उसमें, है ना, सस्पेंशन के बारे में पढ़ा है आप उसमें, आपने उसमें किस किसके बारे में पढ़ा है, इसमें कोलाइडियल के बारे में पढ़ा है, और एक इमल्शन भी होता है, ठीक है। इसमें जो पार्टिकल की रेंज होती है ना, इसमें कोलाइडियल में आप कहो कि जो पार्टिकल का रेंज होता है वो वन नैनोमीटर से लेकर, ठीक है, हंड्रेड नैनोमीटर तक होता है। और वन नैनोमीटर कितना होता है, आप कहोगे ten to the power minus nine metre होता है, ठीक है। Ten to the power minus nine क्या होता है, मीटर, ठीक है। और जब आप इसको हंड्रेड नैनोमीटर तक आप जब जाते हो तो ये कितना हो जाता है, कन्वर्ट होके ten to the power minus seven metre के आसपास ये हो जाता है, ठीक है। यानी इतने के रेंज में इनकी पार्टिकल्स होती है, ठीक है। यानी आप कहोगे कि ये क्या होते हैं, इनके जो पार्टिकल्स होते हैं कोलाइडियल सॉल्यूशन के, ठीक है, वो नियरर होते हैं किसके, ट्रू सॉल्यूशन के और सस्पेंशन के, ठीक है। यानी कि सस्पेंशन और ट्रू सॉल्यूशन के बीच के रेंज होते हैं इनके पार्टिकल्स का, ठीक है। क्लियर है, केमिस्ट्री में आपको बताया गया होगा, ठीक है। फिर आप कहोगे कि ये पाया कहाँ जाता है, cytoplasm का एरिया है क्या? आप कहोगे कि सर प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोप्लाज्म के बीच का जो रीजन है ना, वो रीजन किसका होता है, किसका होता है, cytoplasm का होता है। आप कहोगे कि सर अगर आप यहाँ पे एक छोटा सा सेल में ड्रॉ करूँ, ठीक है, तो आप कहोगे कि ये क्या है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, पी एम है, ठीक है, यहाँ पे न्यूक्लियस है, ठीक है, ये न्यूक्लियस है आपका, और ये जो पूरा आप रीजन देख रहे हो, ठीक है, पूरा जो रीजन देख रहे हो, ठीक है, ये पूरा का पूरा रीजन किसका है, cytoplasm का रीजन है, ठीक है। इसी में क्या होते हैं, कोलाइडियल ग्राउंड सब्सटेंस के रूप में इसमें बहुत सारे सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, और जितनी भी, ठीक है, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ होती है, ठीक है, जितनी भी केमिकल रिएक्शंस होती हैं, वो सारे इसी के अंदर, इसी पार्ट के अंदर होता है, ठीक है। क्लियर।
यानी आप कहोगे कि cytoplasm का एरिया क्या है, तो आप कहोगे कि सर ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोप्लाज्म के बीच का एरिया है, ठीक है। It occupy space between the plasma membrane, ठीक है, एंड न्यूक्लियोप्लाज्म। क्लियर है। चलिए, a large region of cell cell ठीक है, in between the nucleus and plasma membrane is called cytoplasm. यानी कि आप कहोगे कि सेल के अंदर, ठीक है, न्यूक्लियस और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में की जो एरिया है उसी का उसी को हम लोग क्या कहते हैं, cytoplasm कहते हैं, ठीक है। क्लियर है बात यहाँ तक। आइए आगे बढ़ते हैं। आप कहोगे लिक्विड, और इसके अंदर जो लिक्विड पाई जाती है, यानी कि जो ग्राउंड सब्सटेंस जो इसमें तैरते रहते हैं, ठीक है, है ना, इसको आप आपको पहले ही बताया है, आपको आ, सेल चैप्टर जब हम लोग स्टार्ट किए थे उस वक्त बताया गया था कि पूरा का पूरा पार्ट दोनों ही cytoplasm और न्यूक्लियोप्लाज्म का पूरा का पूरा पार्ट को हम लोग क्या कहते थे, प्रोटोप्लाज्म कहते थे, ठीक है, प्रोटोप्लाज्म कहते थे, है ना, प्रोटोप्लाज्म कहते थे, ठीक है, प्रोटोप्लाज्म। तो ये क्या होते हैं, सेमी फ्लूइड होते हैं, ठीक है, सेमी फ्लूइड होते हैं ना, ठीक है। तो आप कहोगे the liquid और fluid part of cytoplasm is called cytoplasmic matrix. ध्यान दीजिएगा, साइटोप्लाज्मिक क्या मैट्रिक्स, न्यूक्लियस के अंदर जो होंगे वो क्या होंगे, न्यूक्लियोप्लाज्मिक क्या होंगे, मैट्रिक्स होंगे। cytoplasm में जो मैट्रिक्स पाए जाते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, साइटोप्लाज्मिक क्या मैट्रिक्स, ठीक है। इसी को हम लोग शॉर्ट में क्या कहते हैं, cytosol. क्या कहते हैं, cytosol, यानी कि cytosol को ही हम लोग क्या कहते हैं, साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक। चलिए, it contains, अब ये जो cytosol है यानी कि जो मैट्रिक्स है, ठीक है, किसका प्ला सॉरी किसका मैट्रिक्स, आप कहोगे cytoplasm में, ठीक है, जो भी आपके इसमें ग्रैनुलेटेड और नन नन ग्रैनुलेटेड जो आपके कोलाइडियल ग्राउंड सब्सटेंसेस हैं, ठीक है, क्लियर है बात, इसमें पाए क्या जाते हैं। आप कहोगे कि सर इसमें मिनरल्स पाए जाते हैं, ठीक है, sugars, amino acid, enzymes, vitamins, ठीक है, और इसमें क्या होते हैं, इसमें गैसेस भी डिजॉल्व होते हैं, और पचहत्तर टू पचासी परसेंट लगभग क्या होता है, वाटर होता है, ठीक है, पचहत्तर टू पचासी परसेंट, ठीक है, कहीं कहीं नब्बे परसेंट भी ये दिया हुआ होता है वाटर, ठीक है। अब आइए कॉम्पोजिशन देखते हैं गैसेस का। आप कहोगे कि चौंसठ परसेंट क्या होता है, ऑक्सीजन होता है, एक कार्बन कितना परसेंट होता है, अठारह Percent होता है, हाइड्रोजन कितना percent होता है, दस परसेंट होता है, नाइट्रोजन कितना परसेंट होता है, तीन परसेंट, और बाकी जो अदर बच गया कितना, फाइव परसेंट, ठीक है, फाइव परसेंट में आपके बाकी एलिमेंट्स हो जाएंगे।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
कौन कौन से एलिमेंट्स होंगे, आप कहोगे सर कैल्शियम होगा, फास्फोरस होगा, क्लोरीन होगा, सल्फर होगा, पोटेशियम होगा, सोडियम होगा, मैग्नीशियम होगा, ठीक है, आयोडीन होगा, और क्या होगा, आयरन होगा, ठीक है, फाइव परसेंट अप्रॉक्सीमेटली। क्लियर है। चलिए, cytoplasm जो है इसको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, ठीक है। cytoplasm को हम लोग क्या करते हैं, दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। आप जानते हो कि पहले एक सेल होता है, सेल में प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, और ये जो अंदर पूरा का पूरा स्ट्रक्चर दिखता है, ये पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, प्रोटोप्लाज्म कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, प्रोटोप्लाज्म, ठीक है।
प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। और इस प्रोटोप्लाज्म को दो भाग में बांटा जाता है, ठीक है, क्लियर है बात, cytoplasm और यहाँ से आप कहोगे क्या, न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है, है ना, न्यूक्लियोप्लाज्म, क्लियर है बात। अब इस cytoplasm को जो है दो पार्ट में बांटा जाता है, ठीक है, cytoplasm को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, ठीक है। कौन कौन से दो पार्ट में, आप कहोगे कि साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर, साइटोप्लाज्मिक जो भी स्ट्रक्चर्स होंगे उसमें, और साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स, यानी कि लिक्विड को अलग कर दीजिए और उसमें जो स्ट्रक्चर्स हैं ना, जो उसमें ऑर्गेनल्स हैं, छोटे छोटे ऑर्गन्स हैं, उसको अ, अ, अलग से स्टडी करेंगे, ठीक है। क्लियर है बात यहाँ तक। चलिए अब आप क्या देखोगे यहाँ पे कि जो cytoplasm है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया, किसमें किसमें, आप कहोगे कि सर साइटोप्लाज्मिक जितने भी स्ट्रक्चर हैं वो अलग पार्ट में और साइटोप्लाज्मिक जो मैट्रिक्स हैं वो अलग पार्ट में, ठीक है। सबसे पहले हम लोग मैट्रिक्स को ही डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। आप कहोगे कि जो साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स होता है उसको हम लोग जनरली, ठीक है, साधारणतः हम लोग क्या कह देते हैं, मैट्रिक्स कह देते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, cytosol कहते हैं। और इसका बायोलॉजिकल एक नाम और है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है, हाइलोप्लाज्म। क्या कहते हैं, हाइलोप्लाज्म। क्लियर है। टर्मोलॉजी ही थोड़ी सी इसमें इंपॉर्टेंट है, किसमें, बायोलॉजी में आप जानते हो, ठीक है, सारा काम किसका है, टर्म्स के हैं, ठीक है। आप कहोगे साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स को ही हम लोग साधारणतः क्या कहते हैं, मैट्रिक्स कहते हैं। इसी को हम लोग cytosol कहते हैं, यानी कि आप साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स को डायरेक्ट मैट्रिक्स भी कह सकते हो, cytosol भी कह सकते हो, और क्या कह सकते हो, हाई हाइलोप्लाज्मा भी कह सकते हो, ठीक है, हाइलो क्या, प्लाज्म। क्लियर है। चलिए इसको दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। इसमें दो तरह के सब्सटेंस पाए जाते हैं, ठीक है। एक होते हैं आउटर डेंसर होते हैं और एक होते हैं इनर क्या, तैरने वाले, इसको कहते हैं क्या, फ्लूडी, ठीक है। जो आउटर डेंसर होते हैं वो क्या होते हैं, नन नन इस ग्रैन्युलेटेड होते हैं, ठीक है, यानी कि ज़्यादा दानेदार नहीं होते, ठीक है। ये जो होते हैं क्या होते हैं, इसमें ग्रैन्युलेटेड होते हैं, दानेदार होते हैं, ठीक है। नन नन इस ग्रैन्युलर को हम लोग क्या कहते हैं, ectoplasm भी कहते हैं, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ठीक है, प्लाज्मा जेल बनाते हैं, ठीक है। यही इसी को हम लोग क्या कहते हैं, प्लाज्मा जेल भी कहते हैं, यानी कि प्लाज्मा जेल के रूप में, ठीक है, नन ग्रैन्युलर सब्सटेंस जो हैं वो किस में डिजॉल्व होते हैं, मैट्रिक्स में पाए जाते हैं। क्लियर, ठीक है। इसमें आप कहोगे कि जो इसमें ग्रैन्युलर हैं इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इंडोप्लाज्म कहते हैं। क्या कहते हैं, इंडोप्लाज्म, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं, प्लाज्मा सोल कहते हैं, ठीक है, प्लाज्मा सोल। जेल क्या होता है, सोल क्या होता है, आप नाइन्थ क्लास के ही इस केमिस्ट्री में देख चुके हो, ठीक है, जब आपको पढ़ाया गया होगा इसके बारे में, कोलाइडियल सॉल्यूशन के बारे में, ठीक है। क्लियर, डिस्पर्स्ड फेज और डिस्पर्सन क्या मीडियम के बारे में, ठीक है। तो वहाँ पे ये सब चीज़ें आपकी डिस्कशन हो चुकी होगी, ठीक है।
आ गया ये। इस साइड आप देखेंगे साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर की जब आप बात करोगे तो इसको भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर को भी दो पार्ट में क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है। कौन कौन से पार्ट? आप कहोगे कि सर जो इसमें सेल ऑर्गेनल्स हैं वो, और सेल ऑर्गेनल्स जो भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व होंगी उसके बाद जो एक्सक्लूजन बचेंगे, जो एक्सक्रेटरी मटेरियल्स बचेंगे उसकी बात करेंगे आप, ठीक है। यानी कि जो आपका वेस्ट मटेरियल हो गया, यानी कि जो इनएक्टिव पार्ट हो गया, ठीक है, जो इनएक्टिव पार्ट हो गया वो, और जो एक्टिव पार्ट होते हैं वो, ठीक है, दो पार्ट में इसको भी हम लोग क्या किया गया, डिवाइड करते हैं किसको, साइटोप्लाज्मिक स्ट्रक्चर को। आइए सबसे पहले बात करते हैं किसका, सेल ऑर्गेनल का। ऑर्गेनल्स का मतलब क्या होता है, छोटे छोटे ऑर्गन्स, ठीक है, छोटे छोटे ऑर्गन्स। आप जब प्रोटोप्लाज्म में जब cytoplasm की स्टडी हम लोग करते हैं तो इसमें बहुत सारे ऑर्गेनल्स होते हैं, ठीक है। क्या क्या होता है, आप कहोगे सर प्लास्टिड्स होते हैं, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं, गोल्गी कॉम्प्लेक्स होता है, राइबोसोम, लाइसोसोम, वैक्यूल्स, ठीक है, बहुत सारे सब ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं फर्स्ट सेकंड पार्ट में, ठीक है। फर्स्ट सेकंड पार्ट में सेल्स के बहुत डीपली मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है, आप वहाँ से उसको देख लोगे एक बार। सेल ऑर्गेनल्स जो होते हैं वो एक्टिव ऑर्गेनल होते हैं, ठीक है। वो कैसे ऑर्गन्स होते हैं, एक्टिव ऑर्गन्स होते हैं। किस में पाए जाते हैं, आप कहोगे सर you karyotics में पाए जाते हैं। किसमें पाए जाते हैं, यू इस किसमें, कैरियोटिक्स। क्या होते हैं ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, टाइप ऑफ ऑर्गेनिजम्स में on the basis of number of cells के बारे में और on the basis of nucleus, ठीक है, हम लोग क्लासिफिकेशन देख चुके हैं पहले ही ऑर्गेनिजम्स का, ठीक है। ठीक है, ये हमेशा कहाँ पाए जाते हैं, इंटरनल होते हैं, ये हमेशा इंटरनल होते हैं, यानी कि सेल के अंदर ये पाए जाते हैं, ठीक है। जो सेल ऑर्गेनल्स होते हैं वो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं। क्लियर है बात। ये बने किसके होते हैं, आप कहोगे कि माइक्रो या मैक्रो मॉलिक्यूल्स से ये बने हुए होते हैं, ठीक है। अब सेल मेम्ब्रेन की अगर सॉरी सेल ऑर्गेनल्स की बात करें तो उसका जो मेम्ब्रेन होता है, यानी कि जो सेल ऑर्गेनल होते हैं, जैसे मान लो कि मैंने लिख दिया यहाँ पे क्या, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट लिख दिया मैंने सपोज करो, ठीक है। अब क्लोरोप्लास्ट जो है तो ये मेम्ब्रेन से ढका हुआ होगा ना, मेम्ब्रेन होगा, तो ये मेम्ब्रेन कैसे होते हैं, सिंगल मेम्ब्रेन होते हैं, डबल्ड होते हैं, ठीक है, कि मेम्ब्रेन होता ही नहीं है, है ना। उसके आधार पे सेल ऑर्गेनल्स को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया, ठीक है। आप कहोगे ऑन the basis of, है ना, मेम्ब्रेन, क्या इसमें कवरिंग, ठीक है, organelles are in divided two parts, ठीक है। आप कहोगे डबल मेम्ब्रेन, ठीक है, डबल मेम्ब्रेन से बाउंडेड ऑर्गेनल्स, ठीक है, डबल मेम्ब्रेन से क्या होते हैं, मतलब बाउंडेड, यानी कि इसमें दो दो मतलब मेम्ब्रेन होता है, एक होता है इनर मेम्ब्रेन और एक होता है आउटर मेम्ब्रेन, ठीक है। जैसे कि आपने क्लोरोप्लास्ट का ही स्ट्रक्चर आपने देखा हुआ था, ठीक है, इसमें भी क्या होते हैं, दो स्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है, एक होता है आउटर और एक होता है इनर, ठीक है।
चलिए, तो डबल डबल इस लेयर किसमें किसमें पाए जाते हैं? आप कहोगे सर माइटो माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है, जिसको हम लोग पावर हाउस कहते हैं, ठीक है, power house of the cell. और एक होता है प्लास्टिड, यही प्लास्टिड क्या है, इस क्लोरोप्लास्ट की बात करेंगे, इसमें हम लोग किसकी स्टडी करेंगे, क्लोरोप्लास्ट की स्टडी करेंगे, ठीक है। सिंगल जो मतलब मेम्ब्रेन बाउंडेड ऑर्गेनल्स होंगे, ठीक है, उसमें कौन कौन से आ जाएगा, आप कहोगे सर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम आ जाएंगे, दो टाइप के ये भी होते हैं, रफ होता है और एक स्मूथ होता है। फिर आप कहोगे सर इस क्या हो जाएगा, इसमें गोल्गी क्या हो जाएगा, मतलब गोल्गी और बी से क्या, बॉडी, इसी को आप क्या कहते हो, गोल्गी कॉम्प्लेक्स कहते हो, और इसी को आप क्या कहते हो, अपेटस भी कहते हो। कौन सा अपेटस, गोल्गी अपेटस, ठीक है। लाइसोसोम हो जाएगा, लाइसोसोम, और क्या क्या होगा, ये फूड स्टोरेज करने वाला कौन सा है, ये वैक्यूल, ठीक है, वैक्यूल्स हो जाएंगे। कुछ ऑर्गेनल्स ऐसे भी होते हैं, कुछ ऑर्गेनल्स ऐसे भी होते हैं जिसमें मेम्ब्रेन नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, जैसे कौन कौन से, राइबोसोम्स और ठीक है माइक्रोट्यूब्यूल्स, ठीक है, इनकी स्टडी हम लोग करेंगे। यानी कि अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं पढ़ाऊंगा क्या, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। यानी कि पहले हम लोग सिंगल वाले को देखेंगे, फिर डबल वाले को देखेंगे और फिर मेम्ब्रेन लेस वाले की स्टडी हम लोग करेंगे, ठीक है। क्लियर है? आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप अपने दोस्तों से कम से कम वीडियो को शेयर ज़रूर करें, ठीक है, शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी आ, इस वीडियो का एडवांटेज उठा सकें, ठीक है। चलिए ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को उसको उस, उस, उस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। किसको डिस्कस करेंगे, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को, ठीक है। Thank you, bye bye, take care, enjoy yourself.